दोस्तों आज हम बात करेंगे लबूब कबीर के फ़ायदे के बारे में, जो आप सब इस वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तों ये लबूब कबीर है और इसे यूनानी फार्मेसी की सारी कंपनियां बनाती है लबूब कबीर के नाम से, और ये यौन संबंधित बीमारियों को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी यौन संबंधित बीमारियों में ये बहुत ही अच्छा काम करती है। आजकल दोस्तों देखा जा रहा है कि लोगों में शुक्राणुओं की कमी हो रही है, क्योंकि खान पान सही न होने के कारण लोगों में शुक्राणुओं की संख्या कम हो रही है, जिससे बच्चा पैदा करने में बहुत ही दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। अगर ऐसी समस्या है तो आप लबूब कबीर का ज़रूर इस्तेमाल करिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है इसके इस्तेमाल से। दोस्तों अगर वीर्य पतला है, अगर आपका वीर्य गाढ़ा नहीं है, पतला है, और पतलेपन की वजह से आपको शीघ्र पतन की समस्या है, यानी आप अपने पार्टनर को संतुष्ट नहीं कर पाते हैं, तो लबूब कबीर का इस्तेमाल करते हैं तो वीर्य को गाढ़ा करता है, शीघ्र पतन को ठीक करता है। दोस्तों अगर आपके पेनिस में कमजोरी है, खून का सर्कुलेशन सही से नहीं होता है और तनाव सही नहीं आता है, तो लबूब कबीर खून के सर्कुलेशन को बढ़ाता है, आपकी मांसपेशियों में ताकत पैदा करता है और शरीर की कमजोरी को भी दूर करता है। अगर आपके अंदर शरीर में कमजोरी है तो लबूब कबीर के इस्तेमाल से कमजोरी को दूर कर देता है, शीघ्र पतन को ठीक करता है, लिंग की मांसपेशियों में ताकत पैदा करता है। दोस्तों अगर आपके अंदर टेस्टोस्टेरोन लेवल कम है, यानी कम हो रहा है, हार्मोन लेवल कम है और आपको सेक्स करने का इच्छा नहीं करते, यौन इच्छा आपके अंदर नहीं है, इससे मन भग रहा है, तो आप लबूब कबीर का जरूर इस्तेमाल करिए। दोस्तों आपके अंदर हार्मोन लेवल को बढ़ाता है, टेस्टोस्टेरोन लेवल को बढ़ाता है और आपके अंदर जोश पैदा करता है, जिससे आपकी यौन इच्छा जगती है। तो आप लबूब कबीर का इस्तेमाल करिए, अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों लबूब कबीर एक ऐसी औषधि है, ये यौन संबंधी सभी बीमारियों में इसका काम है। लोग इस दवा को मजाक में लेते हैं, ये काम नहीं करती है। नहीं दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा काम करती है। अगर आप इसको कंटिन्यू दो से तीन महीने तक अगर कंटिन्यू इस्तेमाल करते हैं तो आपकी ये सारी समस्याएं को ठीक कर देगा लबूब कबीर। लबूब कबीर इस्तेमाल करने का तरीका, पाँच पाँच ग्राम की मात्रा में सुबह शाम हल्के गुनगुने दूध के साथ में आप लीजिए और अपना खान पान सही रखिए, बाकी चीज़ों का परहेज करिए, बाहर की तली भुनी चीज़ें बिल्कुल बंद कर दिए, खट्टा बिल्कुल मत खाइए और अपना डाइट अच्छा रखिए और इसका इस्तेमाल करिए सुबह शाम पाँच पाँच ग्राम की मात्रा में, आपकी सारी समस्याएं ठीक हो जाएगी। नमस्कार दोस्तों।